हे भगवान, ये क्या हो गया है? मेरे घर में आग कैसे लग गई? अरे ये किसने किया है ऐसा मेरे साथ? अब मैं कहाँ जाऊँ? ओए, ये सामने ही मेरे Doraemon का होटल है, तो आज की रात मैं यहीं पर रुक जाता हूँ, कल देखूंगा क्या करना है मुझे। ओए, यहाँ इतना अंधेरा क्यों है? मुझे अपनी टॉर्च जगानी पड़ेगी। ओए, ये रहा Doraemon. ओए Doraemon, आज इतना अंधेरा क्यों कर रखा है यहाँ पर? ओए, ऐसे क्यों घूर रहा है मुझे? ये Doraemon की फोटो लगी है, चलो मैं इससे बात कर लूँ।
अरे नूबी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
ओए, मेरा घर आग में झुलस गया, क्या मुझे एक कमरा मिल सकता है यहाँ पर?
हाँ क्यों नहीं, जाओ ले लो और नींद अच्छी लो, तुम्हारी दाहिनी ओर पहला कमरा है।
अरे वाह दोस्तों, मुझे कमरा मिल गया है आखिरकार। चलो कमरा खाली है, मेरी दाहिनी ओर पहला कमरा, ये रहा बेडरूम। तो चलो अभी मैं जाकर सो जाता हूँ, मैं कल देखता हूँ कि आखिर मेरे घर में आग कैसे लगी। ओए, ये क्या है? क्या ये Doraemon की टाइम मशीन है जो कि उसके ड्रॉवर में रखी होती थी? हाँ मुझे लग रहा है। फिलहाल चलो मैं अभी सो जाता हूँ, कल करूँगा इस मामले में बात। और ये रहा मेरा बेड। पहली रात आ गई है दोस्तों। ओए, ये कौन खटखटा रहा है आधी रात को मेरा दरवाज़ा? चलो देखता हूँ। ओए Doraemon, तू यहाँ क्या कर रहा है? क्या हुआ?
मैं तुम्हें ये बताना भूल गया कि तुम्हें इस कमरे के लिए पैसे देने होंगे।
लेकिन मेरे पास तो पैसे नहीं है।
क्या कहा तुमने? तो फिर तुम्हें मेरे लिए काम करना चाहिए, मैं तुम्हें तुम्हारे काम के बदले पैसे दूंगा।
ठीक है, आखिर मुझे करना क्या होगा पर?
कोई बड़ा काम नहीं है, तुम्हें सिर्फ मेरा कमरा साफ करना होगा।
अभी?
हाँ, नहीं तो चले जाओ यहाँ से।
ओए ठीक है ठीक है, नाराज क्यों हो रहे हो यार, मुझे कमरे में ले चलो। अरे दोस्तों, ये बिल्ला तो पागल हो गया है। मैंने इसे बोला कि तुझे फिर पैसे दे दूंगा, अभी पैसे नहीं है यार, आधी रात को कहाँ से लाऊं, मेरा घर जल गया। लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है, बोल रहा है मेरे मुझे पैसे दो नहीं तो मेरे लिए काम करो। अब मुझे मजबूरी है तो काम करना पड़ेगा दोस्त। कहाँ जा रहा है ये? इसका बेडरूम ऊपर है तो ये वाला होगा शायद। ओए हाँ यही है। ओए लेकिन ये क्या है, पान थूक रखा है जगह जगह पर। अबे ओए लाल सा Doraemon पान थूक थूक कर लाल हो रहा है, ये कौन है? कुत्ता, तेरा क्या लगता है बे?
तो तुम्हें ये कमरा साफ करना होगा। स्टोर रूम से झाड़ू ले आओ और सफाई शुरू करो।
ओए अब ये स्टोर रूम कहाँ पर होगा? चलो दोस्तों खोजते हैं इसका स्टोर रूम। और ये कुत्तों की फोटोआ क्यों लगा रखी है? इनके पूर्वज लग रहे हैं मुझे तो। अरे यार हमारा दूसरा वाला Doraemon कितना प्यारा था, बड़ा ही प्यार से देखता था। ओए ये है बाहर का रास्ता।
चलो अभी फ़िलहाल ये रहा स्टोर रूम। ओए यहाँ पर झाड़ू देखना है मुझे कहाँ पर रखा होगा। ओए ये रहा झाड़ू, चलो ये मिल गया। अब मैं इसके कमरे की जल्दी से सफाई करता हूँ। ओए तू यहाँ कैसे आ गया? ये इसके पास भी एनीवे डोर है क्या? मुझे तो ऐसा ही लग रहा है। तो चलो दोस्तों कमरे में ये सीढ़ियाँ और यहाँ से ऊपर। ओए अब मुझे इसके कमरे की जल्दी से सफाई कर देनी चाहिए ताकि मैं भी अच्छे से सो पाऊँ। ओए देखो जगह जगह पर पान थूक रखा है इसने। ये घटिया Doraemon है पान खाने वाला। चलो फिर मैं जल्दी जल्दी से साफ कर दूँ इसको, उसके बाद हमें सोने चलना है। ये क्या है? मुझे देखना चाहिए बाहर चलकर। ओए क्या फूटा ये? पहले किसने दरवाज़ा खटखटाया? मुझे लग रहा है ये Doraemon ही होगा। हैं, यहाँ तो कोई नहीं है। यहाँ पर तो सब नॉर्मल दिख रहा है मुझे। मुझे लगता है मैं आधी रात में उठ गया, शायद मुझे थकान हो गई है। चलो दोस्तों हम लोग नज़रअंदाज करते हैं इसे और कमरे की सफाई कर कर वापस चलते हैं। ओए ये क्या हो रहा है? यहाँ पर इतनी गंदगी कैसे आ गई? रुको, यहाँ कुछ गड़बड़ है। मुझे Doraemon से बात करनी चाहिए क्योंकि मैं अभी इतना भी नहीं थका हुआ कि मुझे पता ही न चले कि मैंने ये कमरा अभी साफ करा था। ओए चलो डोर, Doraemon के पास। ओए Doraemon, ओए यहाँ कुछ गड़बड़ है।
क्या हुआ?
जब मैं कमरे की सफाई कर रहा था तो मुझे कुछ आवाज़ें सुनाई दी।
आवाज?
हाँ, पहले दरवाज़ा खटखटाने की, फिर शीशा टूटने की। जब मैंने जाकर वहाँ देखा तो वहाँ पर कुछ नहीं था, सब कुछ ठीक था। जब मैं काम करके वापस आया तो कमरा पहले से भी ज़्यादा गंदा था।
कमरा पहले से ही गंदा था, शायद तुम्हें नींद आ रही है। इसे नज़रअंदाज करके अपना काम खत्म कर लो, फिर तुम सो जाना। स्टोर रूम में जाकर देखो, तुम्हारे लिए वहाँ पर कुछ है जो तुम्हारी मदद कर सकता है।
अरे अच्छा, ऐसा क्या है स्टोर रूम के अंदर? चलो दोस्तों हम लोग देखते हैं कि आखिर हमारी वहाँ पर मदद करने के लिए इस लाल बिल्ले ने क्या रखा हुआ है। और ये रहा स्टोर रूम, लेकिन ये क्या है? पर्चा। यहाँ पर मुझे गैस एक वैक्यूम क्लीनर बनाना पड़ेगा। ठीक है, पहले ही मोटर चाहिए। ये रही मोटर। ओए चलो अब मुझे इस मोटर को कहाँ लेकर जाना है?
तुम्हारे कमरे में जो ड्रॉवर है उसमें डाल दो।
अच्छा तो चलो मैं देखता हूँ। ओए कहाँ गया कमरा? ये रहा। मेरे कमरे में जो सा ड्राइवर है उसके अंदर डालना है। और ये क्या आइटम है? एक और आइटम मिल गई। फिलहाल मैं इस मोटर को यहाँ डाल देता हूँ और अब इसको भी उठा लेता हूँ। क्या आइटम है ये? ओए ढक्कन, ये घुस गया इसके अंदर। अरे ये मुझे तो टाइम मशीन लग रही थी, लेकिन ये तो कुछ और ही है। अब मुझे एक और आइटम ढूंढनी पड़ेगी और वो है डस्ट बैग। ओए ऊपर तो नहीं होगा, शायद से वो यहीं कहीं होना चाहिए। ओए अच्छा किचन में देखता हूँ।
किचन में देख।
ओए ये मिल गया मुझे, यही होगा शायद। ओए कैसा किचन है ये, घटिया सा बिल्कुल।
यार ये कैसा लकड़ी का बिल्कुल बना रखा है, सच में इनके तो घर सच में लड़की, लकड़ी, लकड़ी के होते हैं मतलब। ओए इसमें डाल देता हूँ अब, ये मुझे मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? वैक्यूम क्लीनर। चलो बढ़िया, ये वैक्यूम क्लीनर मिल गया है। तो चलो अब मैं इसका कमरा जल्दी से साफ़ कर देता हूँ। ओए देखो यार कितना यहाँ पर गंद मचा हुआ है। अब जल्दी से इस सबको ठीक कर दूँ मैं, उसके बाद मैं सोने जाने वाला हूँ। ओए साफ़ कर फटाफट, ये लगभग होने ही वाला है। कमरा साफ लग रहा है, अब मैं चैन से सो सकता हूँ। चलो Doraemon से बात कर लेता हूँ। ओए कहाँ ये रहा Doraemon. Doraemon, तुमने मेरी मदद की, इसके लिए तुम्हारा धन्यवाद। मैंने तुम्हारा कमरा साफ कर दिया है, अब मुझे पैसे दो।
कमरा साफ करने के लिए धन्यवाद। तुम चिंता मत करो, तुम्हारे पैसे मैं तुम्हें कल दे दूंगा। फिलहाल के लिए जाकर सो जाओ, थके हुए लग रहे हो तुम मुझे।
ओके शुभ रात्रि। ये सही है, चलो सो जाता हूँ मैं अभी। कोई बात नहीं दोस्तों, मैं पैसे तो कल भी ले लूँगा, फिलहाल अभी मुझे सो जाना चाहिए क्योंकि बहुत रात हो चुकी है और मैं काफ़ी थक गया हूँ। और ये रहा मेरा कमरा, अब तो दीवारों से टकराने लगा मैं। चलो सो जाओ। ओए चलो आज हम लोग अपने पैसे लेकर वापस चलते हैं यहाँ से। ओए Doraemon सुन मेरी बात। अरे कल रात मैंने तुम्हारे कमरे की सफाई की थी, मुझे उसके पैसे दो।
अभी नहीं है, सबसे पहले किचन में जाकर मेरे लिए डोरा केक बनाओ।
मैं ऐसा नहीं करने जा रहा।
जाओ और जल्दी करो, नहीं तो मैं तुम्हें अपने घर से बाहर निकाल दूंगा।
ओए अब ये तो मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है, गैंगस्टर दादा के पोते। ये तो Doraemon अच्छा लग रहा था मुझे, तो ये उसका भाई नहीं लगता। चलो दोस्तों कुछ नहीं कर सकता मैं अभी के लिए, मुझे इसके लिए केक बनाना ही पड़ेगा। ओए ये किचन है, यहाँ केक बनाने के लिए कोई सामान नहीं है। चलो उस अजीब बिल्ले से पूछता हूँ। मुझे तो इसका होटल ही ठीक नहीं लगता, एक तो इतनी रात है, ऊपर से अंधेरा, कोई लाइट भी नहीं जलाता ये। मैं वो केक कैसे बनाऊँ, वहाँ केक बनाने की कोई आइटम नहीं है।
तुम्हें अभी भी नींद आ रही है क्या? कोई गुप्त नोट आया है वहाँ, तुम्हें उसे जाकर देखना चाहिए।
ओए ये तू क्या बोल रहा है, मैं नींद में हूँ। मैंने वहाँ अच्छे से देखा, वहाँ कुछ नहीं है। मैं यहाँ से गया तो मुझे वहाँ कुछ। ओए ये नोट कहाँ से आ गया यहाँ पर? अभी मैं यहाँ ऐसे आया तो मुझे कुछ नहीं दिखा भाई। अच्छा ये क्या है? एक हैंडल, एक बॉक्स, उसके बाद मैजिक ओवन बन जाएगा। अच्छा इससे क्या होगा? ये जगह काफ़ी रहस्यमय है। ओए ये क्या है? हैंडल। चल इसको डाल यहाँ पर। एक आइटम मिल गई है, एक और आइटम चाहिए, लेकिन वो कहाँ मिलेगी? क्या ऊपर मिल सकती है मुझे? यहाँ तो सिर्फ ड्रम रखे हुए हैं। ये जगह काफ़ी ख़तरनाक लग रही है मुझे, यहाँ पर होने वाली एक्टिविटी कुछ अच्छी नहीं लगती। बेडरूम, ओए ये रहा बॉक्स। चलो अब इसे लेकर चलता हूँ वहाँ पर। ये डाला इसके अंदर और अब निकलेगा मैजिक ओवन। मुझे लगता है कि ये फ्यूचर से सामान आता है। ये उठा इसको। चलो अब इसे मुझे किचन में रख देना है।
ओए ये ले आया मैं, देख क्या रहा है, इसको भूख लगी है, मुझे इसे खिलाना पड़ेगा। ये तो बड़ा ही किलर टाइप का है। ओए केक केक, ये क्या, कोई आइटम नहीं डाला, कुछ नहीं डाला, केक निकल आया इसके अंदर से। चलो अच्छी बात है। ओए ये ले ठूस ले, ये रहा तुम्हारा केक।
तो तुमने बना ही लिया, शुक्रिया, मुझे बहुत भूख लगी है।
अच्छा ये ले ठूस ले, अब दे मेरे पैसे मुझे।
चिंता मत करो, मैं तुम्हें कल भुगतान कर दूंगा, मुझ पर भरोसा करो। तुम अभी के लिए सो जाओ जाकर कुछ देर।
अरे नहीं, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये मुझे यहाँ पर अपना नौकर बनाकर रखना चाहता है? मैं यहाँ पर नहीं रहना चाहता, मुझे मेरे पैसे दे और मैं जाने वाला हूँ। आज की रात है सिर्फ, यहाँ सोऊंगा, उसके बाद यहाँ से चला जाऊँगा मैं।